आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ इस तरीके की फ़ोटो देख पा रहे हो कि ये बहुत ही नॉर्मल है। इस तरह की फ़ोटो को मैंने पहले येलो टोन में कन्वर्ट किया, देख पा रहे हो दो दो एडिटिंग मैंने आपको सिखाया है। देख पा रहे हो कि येलो टोन में भी ये फोटो काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रहा है एंड साथ ही साथ ये देखो रेड टोन में, Red And Blue Tone में, तो यानी कि एक ही वीडियो में आप दो दो फोटो एडिट करना सीख जाओगे, वो भी lightroom ऐप से। बहुत ही आसान तरीका है, आप वीडियो को पूरा देखिए, पूरा देखने के बाद आप 100% सीख जाओगे, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ। सो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। हाँ तो गाइस देख पा रहे हो कि हम अपने mobile के स्क्रीन पे आ चुके हैं एंड गैलरी से हमने इस फोटो को ओपन कर लिया है। देख पा रहे हो कि ये बिल्कुल ही नॉर्मल फोटो है। अभी हम इस फोटो के अंदर ना आप बोल सकते हो रेड सा थोड़ा टोन डालेंगे एंड ये फोटो देखना कितनी ज़्यादा बवाल लगेगी। इस फोटो को गाइस जस्ट यहाँ सेंड पे क्लिक करेंगे एंड इसको ओपन कर लेंगे हम lightroom ऐप के अंदर। तो अभी हम इसको ऐड टू एलआर कर लिए, ये फोटो हमारी lightroom ऐप के अंदर ऐड हो गई है, ठीक है। अब ऐसे आपको ऊपर से स्क्रॉल करना है एंड आपको lightroom ऐप को यहाँ से ओपन कर लेना है। यहाँ एक नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, इस पर टैप करना है, आपको ऑल फोटोज़ पे क्लिक करना है। अब आपने जो फोटो को ऐड किया उसी को आपको ओपन कर लेना है lightroom ऐप के अंदर। हमने इस फोटो को ऐड किया, हमने इस फोटो को ओपन भी कर लिया। अब गाइज इस फोटो के अंदर सबसे पहले हम लाइट के एडजस्टमेंट करेंगे। तो आप चाहो तो इस ऑटो वाले टूल का यूज़ कर सकते हो या फिर आप यहाँ से मैनुअली लाइट के एडजस्टमेंट कर सकते हो। तो ऑटो वाले टूल पे जैसे आप क्लिक करोगे कुछ इस तरीके की लाइट एडजस्टमेंट हो जाएगी। आप देख पा रहे हो कि काफ़ी परफेक्ट लाइट एडजस्टमेंट हो गई है हमारी। थोड़ी सी वाइट्स के वैल्यू और कम कर ले रहे हैं, इतना हम लगभग फाइव के आसपास रख रहे हैं हम। एंड यहाँ पे देख पा रहे हो कि फोटो ये देखो बिफोर ये आफ्टर, देख पा रहे हो फोटो में काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट था पहले एंड ये देख पा रहे हो कि फोटो के अंदर हाईलाइट्स बहुत ही अब कम हो गया है एंड फोटो काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रहा है। अब आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है एंड यहाँ से गाइज आपको ये वाले टूल के अंदर आना है, यानी कि कलर वाले टूल के अंदर। यहाँ से हम टेम्प की वैल्यू बढ़ा देंगे, टेम्प की वैल्यू अराउंड यहाँ 18 के आसपास रख लेंगे एंड यहाँ हम टिंट की वैल्यू लगभग हम माइनस साइड रखेंगे, लगभग इसको हम रख देते हैं माइनस एट। एंड यहाँ से हम वाइब्रेंस को बढ़ा लेंगे लगभग यहाँ 44 के आसपास। एंड अब गाइज आपको मिक्स टूल के अंदर चलना है। मिक्स टूल के अंदर आने के बाद ये सबसे पहले आपको ये वाला कलर लेना है, देख पा रहे हो ये एक्वा कलर एंड इसका सेचुरेशन पूरा जीरो कर लेना है, लगभग माइनस हंड्रेड कर लेना है, ठीक है। माइनस हंड्रेड हमने कर लिया। अब ब्लू कलर लेना है एंड इसका भी सेचुरेशन माइनस हंड्रेड। अब गाइज आपको ये पर्पल कलर लेना है, इसका भी saturation minus hundred and magenta colour, इसका भी सेचुरेशन माइनस हंड्रेड। अब जो मेन कलर चार हमारा बच गया है वो है यहाँ पे green colour, yellow colour, orange colour and red colour. तो अब गाइज आपको ग्रीन कलर को सेलेक्ट करना है एंड इसकी ह्यू को पूरा लेफ्ट साइड कर देना है एंड इसके कुछ इस तरीके से सेचुरेशन को पूरा कम कर लेना है। देख पा रहे हो मैंने पूरा माइनस हंड्रेड कर दिया एंड यहाँ थोड़ी सी लुमिनेंस को भी हम कम कर लेंगे। अब आपको येलो वाले कलर को लेना है एंड येलो वाले कलर का थोड़ा सा सेचुरेशन हम लगभग इतना कम कर लेंगे, ठीक है। इतना हो जाने के बाद आप थोड़ा सा इसको येलो साइड हम और रख लेंगे इसकी ह्यू को लगभग माइनस फोर, ठीक है। इतना सेटिंग हो जाने के बाद आपको इसका भी कर लेना है लुमिनेंस को कम, लगभग माइनस फोर कर लिया मैंने।
अब आपको ऑरेंज वाले कलर पे क्लिक करना है एंड इसका कुछ इस तरीके से सेचुरेशन को कम कर लेना है, ठीक है। सेचुरेशन जैसे करोगे आप कम, कुछ इस तरीके से स्किन आपकी वाइट हो जाएगी। यहाँ हम लुमिनेंस को बढ़ा लेते हैं, जितना आपको नीड हो उतना ही रखना है, ज़्यादा आपको बढ़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। एंड यहाँ से हम थोड़ा सा राइट साइड की तरफ रखेंगे इसकी ह्यू को ऑरेंज कलर के, ठीक है। एंड गाइज इतना हो जाने के बाद आपको रेड वाले कलर को लेना है एंड रेड का कुछ इस तरीके से सेचुरेशन आपको बढ़ा लेना है, ठीक है। सेचुरेशन बढ़ा लेने के बाद आपको सिंपल से यहाँ डन पे क्लिक करना है। अब आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिंपल से इस ऑप्टिक्स वाले बटन पे क्लिक करना है एंड इसको ऑन कर लेना है, ठीक है। ऑन हमने कर लिया। अब आपको यहाँ से आना है इफेक्ट्स वाले टूल के अंदर। इफेक्ट्स वाले टूल के अंदर आने के बाद यहाँ से हम टेक्सचर की वैल्यू बढ़ा लेंगे प्लस टेन के आसपास एंड यहाँ हम क्लैरिटी की वैल्यू भी बढ़ा लेंगे लगभग प्लस फोर के आसपास, ठीक है। ये देख पा रहे फोटो के अंदर टेक्सचर क्लैरिटी मैंने दोनों ही बढ़ा दिया एंड डी हेच की वैल्यू लगभग हम दस के आसपास राइट साइड में बढ़ा लेंगे। यहाँ से हम विग्नेट को थोड़ा सा कम करेंगे, विग्नेट को लगभग हम यहाँ पे रखेंगे minus fifty four and mid point को भी कम कर लेंगे, मिड पॉइंट को लगभग ट्वेंटी नाइन एंड यहाँ फेदर की वैल्यू बढ़ा लेंगे, फेदर की वैल्यू लगभग हंड्रेड के आसपास कर लेना है। इतना सेटिंग हो जाने के बाद आपकी फ़ोटो कुछ इस तरीके की दिखेगी। अब आपको आ जाना होगा डिटेल वाले टूल के अंदर। यहाँ गाइस सबसे पहले शार्पनिंग को बढ़ाएंगे कुछ इस तरीके से, देख पा रहे हो लगभग थर्टी थ्री एंड यहाँ मास्किंग बढ़ाएंगे, डिटेल्स को भी बढ़ा लेंगे एंड नॉइज रिडक्शन बढ़ाकर लगभग थर्टी एट के आसपास कर लेना है, ठीक है। एंड यहाँ कलर नॉइज रिडक्शन भी बढ़ा लेंगे हम, कलर नॉइज रिडक्शन लगभग फोर्टी फोर कर लेंगे एंड इतना सेटिंग होने के बाद आपको डिटेल्स को बढ़ा लेना है सिक्सटी सेवन के आसपास, ठीक है। अब आपको ऑप्टिक्स वाले बटन को ऑन ही रख लेना है दोनों को। अब आपको यहाँ शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक करना है एंड यहाँ आपको सेव टू डिवाइस कर लेना है, लेकिन अभी आपकी एडिटिंग कंप्लीट नहीं होगी। ये फोटो सेव हो जाने के बाद आपको lightroom ऐप से डिलीट कर देना है एंड इस फोटो को दोबारा से आपको lightroom ऐप के अंदर ऐड करना है। लेकिन इस बार हमें येलो टोन में हमारी फ़ोटो हो गई, पहले ग्रीन टोन में थी। तो अब आपको येलो टोन वाली फ़ोटो जो कि हमने अभी एडिट करके सेव किया, पहले यहाँ से डिलीट कर देंगे एंड अभी हम चलेंगे गैलरी के अंदर एंड इसी फोटो को दोबारा से अभी हम lightroom ऐप के अंदर ऐड कर लेंगे, ठीक है। हाँ तो गाइस देख पा रहे हो कि हम गैलरी में आ गए हैं। ये देखो बिफोर की फ़ोटो, मतलब पहले कुछ इस तरीके की फ़ोटो थी, देख पा रहे हो, मतलब कि इसमें ग्रीन सा थोड़ा सा टोन था एंड थोड़ा सा ब्लू टोन था। एंड अब देख पा रहे हो कि इस फोटो के अंदर कुछ इस तरीके का टोन आ गया है, येलो येलो कलर का टोन आ गया है। एंड इस फोटो को अभी हम सेंड पे क्लिक करेंगे एंड इसको ओपन कर लेंगे lightroom ऐप के अंदर। तो अभी हम इसको ऐड टू एल आर कर लिए, ये फोटो हमारी lightroom ऐप के अंदर ऐड हो गई है। अब इस फोटो को हम ओपन करते हैं, यहाँ से स्क्रॉल करके यहाँ नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देख रहे हो ये रही हमारी फ़ोटो, फोटो को हमने सेलेक्ट कर लिया। फोटो को सिलेक्ट कर लेने के बाद कुछ इस तरीके की हमारी अभी फ़ोटो दिख रही है। लेकिन गाइज अब आपको कुछ भी नहीं करना, आपको पहले जाना है यहाँ से, यहाँ कलर वाले टूल के अंदर एंड कलर वाले टूल के अंदर जाने के बाद टेम्प की वैल्यू प्लस फोर कर लेंगे एंड यहाँ से आपको आ जाना होगा मिक्स टूल के अंदर। मिक्स टूल के अंदर आने के बाद गाइज आपको ये वाला कलर लेना है, येलो कलर, एंड येलो का ह्यू को कुछ इस तरीके से पूरा लेफ्ट साइड की तरफ कर देना है। एंड लेफ्ट साइड की तरफ जैसे करोगे आपकी फोटो में ऑरेंज सा टोन आ जाएगा एंड इसका सेचुरेशन कुछ इस तरीके से कम कर लेना है। अब आपको कुछ भी नहीं करना, इसका लुमिनेंस थोड़ा सा डाउन करना है, लगभग माइनस साइड रखना है, लगभग इतना।
एंड अब आपको ऑरेंज वाले कलर पे क्लिक करना है एंड यहाँ से इसका सेचुरेशन थोड़ा सा बढ़ाएंगे एंड यहाँ इसको डन करेंगे, ठीक है। अब गाइज आपको यहाँ से आ जाना होगा प्रोफाइल्स वाले ऑप्शन में। प्रोफाइल्स में आने के बाद आपको आर्टिस्टिक जीरो थ्री ये वाला आपको सिलेक्ट कर लेना है एंड इस पर क्लिक करके इसकी अमाउंट को हम कम कर लेंगे, ठीक है, लगभग 63 एंड इसको डन कर लेंगे, ओके। अब दोबारा से हम जाएंगे कलर वाले टूल के अंदर, मिक्स टूल के अंदर, ऑरेंज वाले कलर के अंदर एंड इसका सेचुरेशन हम कम कर लेंगे, ठीक है। कम करके यहाँ से लुमिनेंस को सिंपल से बढ़ा देंगे। अब गाइस देख पा रहे हो कि हमारी फोटो के अंदर रेड सा टोन बहुत ही इजीली आ गया, लेकिन अभी हमें इसमें ब्लू सा भी टोन को ऐड करना है, ठीक है। तो रेड एंड ब्लू का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़्यादा मस्त लगेगा। अब आपको आ जाना होगा मास्क वाले टूल के अंदर एंड यहाँ प्लस पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ से जाएंगे हम कलर रेंज पे एंड यहाँ से जो वाइट वाला पार्ट आपको दिख रहा होगा ये यहाँ पे हम सिलेक्शन बनाएंगे एंड कुछ इस तरीके से हम सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। एंड यहाँ से इसको अप्लाई पे क्लिक करेंगे, यहाँ से कलर वाले टूल के अंदर जाएंगे एंड यहाँ से हम कलर को ले लेंगे गाइस। जो भी आपको कलर यहाँ पे ऐड करना होगा वो कलर आप यहाँ से रख सकते हो। मेरे ख्याल से ब्लू कलर इसमें काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट लग रहा है, हम ब्लू कलर को सिलेक्ट कर लिए। यहाँ से इसकी टेम्प की वैल्यू लगभग हम इतना रख लेंगे, सेचुरेशन थोड़ा सा बढ़ा लेंगे लगभग इतना। एंड ये देख पा रहे हो कि फोटो काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट एडिट हो गई है एंड यहाँ से इसको डन कर लेंगे। आप देख पा रहे हो कि ओवरऑल हमारी फोटो देखो बिफोर एंड ये देखो आफ्टर, कितनी मस्त तरीके से एडिट हो गई एंड फोटो भी दिखने में काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रही है। अब जस्ट गाइस आपको यहाँ से ऑप्टिक्स वाले बटन पर क्लिक करके इन दोनों को आपको ऑन कर लेना है। ऑन कर लेने के बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, इस फोटो को जस्ट अपनी गैलरी में सेव कर लेना है। ये पूरा एडिटिंग हमारा कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अब आपको यहाँ शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक करके सेव टू डिवाइस कर लेना है। ये फोटो आपकी गैलरी में ईजिली सेव हो जाएगी। सो I hope guys आज की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी एंड इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला तो भाई वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Love you all, take care, bye bye.